Hello friends, welcome my YouTube channel. आज हम ट्यूपिल सलवार बनाना बताएँगे आपको। तो देखिए यहाँ पे हमने एक आधा मीटर से भी कम कपड़ा ले लिया है। ये हम टू ईयर बेबी के लिए बना रहे हैं। तो कपड़े को हमने टू फोल्ड कर लिया है लंबाई से। अब यहाँ से हम जो हमारा खुला भाग है उधर से हम उठा के फिर ऐसे इसको कोने से हम मिला लेंगे। तो आप जैसे धोती सलवार की कटिंग करते हैं फ्रेंड्स, आपको ऐसे ही सेम रखना है जैसे हम अम्ब्रेला की कटिंग करते हैं। तो ये आपको ऐसे ही फोल्ड कर लेना है। तो आप मैंने मेजरमेंट के लिए बेबी का एक पजामी ले लिया है। आप भी आप उसका नाप हो तो रख सकते हैं, नहीं नाप हो तो आप पजामी लेके बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारा खुला भाग है, तो खुले तरफ हमारा आसन नहीं रहेगा, हमारा आसन रहेगा बंद साइड की तरफ। तो देखिए पहले हम लंबाई चेक कर लेंगे। तो लंबाई है इसका सत्रह इंच। तो हम यहाँ पे दो इंच कमी रखेंगे क्योंकि दो इंच तीन इंच हम ऊपर बेल्ट डालेंगे जिसमें हम इलास्टिक लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने दो इंच पे तीन इंच पे यहाँ निशान लगा लेना है। बस हल्का सा यहाँ गुलाई देंगे हम। देखिए तो यहाँ से हम गुलाई देंगे ताकि हम मोहरी की तरह बना लें। तो फ्रेंड्स अब यहाँ पे हम लंबाई को मिलाएंगे। तो देखिए यहाँ पे हम ऐसे इंच टेप को रखेंगे और चारों तरफ हम निशान लगाते जाएंगे। फ्रेंड्स आपको भी ऐसे ही निशान लगाते जाना है, सेम जैसे अम्ब्रेला में निशान लगता है वैसे ही निशान लगाना है। तो देखिए फ्रेंड्स सेम वैसे ही निशान लगाते जाएंगे हम। और हमारा आसन है वो जो हमारा बंद भाग है इस तरफ रहेगा क्योंकि ये सलवार ट्यूपिल सलवार है। तो इसमें आसन हम बंद साइड से लेंगे। तभी आपको ये सिंपल सा है एकदम, जैसे कि ट्यूपिल सलवार में दो तरह का है, तो एकदम आसान तरीका है। तो देखिए यहाँ पे हम आसन इतना लगा लेंगे और यहाँ से हम एक इंच अंदर लेंगे क्योंकि ये बेबी के लिए है, छोटे बेबी के लिए। आप बड़ा साइज़ का बना रहे हैं तो आप अपना मेजरमेंट रख सकते हैं। और आसन के लिए जब आप लगाएं तो उसका अंदर की तरफ दो इंच रखें। तो फ्रेंड्स हम बड़े के लिए भी वीडियो डाल देंगे कैसे बनाना है। तो यहाँ पे हम इसको ऐसे ही कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स नीचे से भी हम ऐसे ही गुलाई में कट कर लेंगे हल्का सा, और आसन को भी हम बीच से कट कर लेंगे। एकदम आसान है फ्रेंड्स और देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो देखिए आप यहाँ पे जो हमारा ये कपड़ा बचा है इसमें से हम पतला सा बेल्ट निकाल लेंगे जिसमें हम इलास्टिक लगाएंगे। आप चाहे तो डोरी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए हम इसको खोल के दिखाते हैं। देखिए यहाँ पे पहले हम आसन को सिल लेंगे।
देखिए कटने के बाद कैसा दिख रहा है तो आपको ये ध्यान देना है फ्रेंड्स। पहले बीच से हम आसन को ज्वाइंट करेंगे, उसके बाद हम साइड साइड से सिलाई करेंगे। तो उसके बाद हम मोहड़ी बनाएँगे, मोहड़ी बनाने के बाद हम साइड में सिलाई करेंगे। पहले हम आसन को बराबर रख के ज्वाइंट कर लेंगे और फिर हम नीचे की मोहरी बना लेंगे थोड़ा सा फोल्ड करके। यहाँ पे आप देख लीजिए हमारा सलवार ऐसे कटिंग के बाद दिखता है। तो चलिए हम सिलाई लगा लेते हैं। और यहाँ पे हम ये जो हमारा कपड़ा बचा है इससे हम बेल्ट निकाल लेंगे। तो आपको जितना आपका मेजरमेंट है उस हिसाब से बेल्ट निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमने तीन इंच की पट्टियाँ लेनी है। तो अब यहाँ पे निशान लगा के हम इसको यहाँ पे बेल्ट निकाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे बेल्ट निकाल लिया है। अब यहाँ पे बीच में हम खोल लेंगे और उसके बाद हम सिलाई करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपका कपड़ा कम हो तो आप यहाँ पे जॉइंट लगा सकते हैं अलग से पट्टियाँ, नहीं तो आपका कमर जितना हो उस हिसाब से, क्योंकि ये बेबी का है तो इसमें हमारा इतने में हो जाएगा, आपको एक्स्ट्रा लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए फ्रेंड्स, पहले हम आसन को ज्वाइंट कर लेते हैं और यहाँ पे हम मोड़ी को फोल्ड करके यहाँ पे दो बार फोल्ड करेंगे हम। उसके बाद हम ज्वाइंट करके और साइड साइड में ज्वाइंट करेंगे। तो फ्रेंड्स, जहाँ पे हमारा जितना मोड़ी रहेगा हम मोड़ी को उतना छोड़ देंगे और इस साइड से भी हम उतना सिलाई लगा लेंगे। सिर्फ मोड़ी का हम जितना हमारा मोड़ी रहेगा उतना छोड़ देंगे हम और साइड इस साइड से भी सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे हम इतना छोड़ देंगे स्पेस और हाफ इंच का मार्जिन देते हुए हम इसको भी सिल लेंगे। एकदम आसान तरीका है फ्रेंड्स, आपको कोई भी दिक्कत आए तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। तो देखिए हमने फ्रेंड्स ज्वाइंट कर लिया है, यहाँ पे बॉडी भी बना ली हमने, इस साइड भी सिलाई लगा लिया है, चारों तरफ मैंने सिल लिया है। अब इसको हम सीधा कर लेंगे, उसके बाद हम यहाँ पे प्लेटें डालेंगे। तो फ्रेंड्स इसमें प्लेट उस हिसाब से डालना है क्योंकि इसमें प्लेट बीच में रहेगा दोनों तरफ, आगे और पीछे। तो देखिए यहाँ पे सिलने के बाद कैसा दिख रहा है आपका ट्यूलिप सलवार, आप देख सकते हैं। तो हमें बीच में प्लेट डालना है। ये हमने ऊपर का बेल्ट भी तैयार कर लिया है जिसमें हम इलास्टिक डालेंगे। तो ऊपर की तरफ हमने इलास्टिक के लिए इलास्टिक के लिए स्पेस छोड़ रखा है। तो फ्रेंड्स देखिए पहले हम आपको बताते हैं, यहाँ पे हम बराबर कर लेंगे, उसके बाद हम इंची टेप से दोनों तरफ निशान लगाएंगे। तो बीच में हमारा जितना बेल्ट है उस हिसाब से प्लेट डालेंगे। तो पहले हम चार चार इंच पे निशान लगाएंगे। फ्रेंड्स आप अपने मार्जिन के अनुसार लगा सकते हैं। तो यहाँ पे हम चार चार इंच पे निशान लगा रहे हैं। उसके बाद हम बीच में जितना भी बचेगा कपड़ा हम उसका प्लेट बनाएंगे, प्लेट डालते जाएंगे। तो देखिए ये हमारा बेल्ट है और बेल्ट ज्वाइंट होगा यहाँ पे। आपको हम प्लेट डाल के दिखाते हैं।
आपको प्लेट ऐसे डालते जाना है, बस चार इंच आपको प्लेन ऐसे ही छोड़ देना है और बीच में बाकी का कपड़ा आपको प्लेट डाल लेना है। तो आपका कपड़ा जितना हो उस हिसाब से आप अपने बेल्ट के अनुसार सारे प्लेट डाल सकते हैं। अगर आपको कोई भी दिक्कत आए तो कमेंट करके ज़रूर पूछिए। तो देखिए हमें ऐसे ही प्लेट डाल के बेल्ट को ज्वाइंट कर लेना है। आप देख सकते हैं मैंने प्लेट डाल लिया है फ्रेंड्स, वो भी कितने आसान और परफेक्ट तरीके से। देखिए कितना अच्छा लग रहा है हमारा यहाँ पे प्लेट। अब यहाँ पे हम बेल्ट को ज्वाइंट करेंगे। तो हमने एक तरफ एक इंच स्पेस छोड़ा है, आपको बताया मैंने इलास्टिक डालने के लिए, आप चाहें तो नाड़ा डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हम जिस तरफ हमने इलास्टिक, तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमने बेल्ट भी ज्वाइंट कर लिया है। अब ये जो स्पेस बचा है एक इंच का, इसके रास्ते हम नाड़ा या मतलब इलास्टिक डाल लेंगे। आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप वो यूज़ कर सकते हैं। तो ये छोटे बेबी का है इसलिए हमें इसमें इलास्टिक डाल रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमने इलास्टिक डाल के कंप्लीट कर लिया है ट्यूपिल सलवार को। तो देखिए यहाँ देखने में कैसा लग रहा है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कैसा लगा। Thank you. आप चाहें तो साइड में मोती लगा सकते हैं, पाइपिंग मोती कुछ भी लगा सकते हैं।
तो अगर वीडियो पसंद आए तो please like share subscribe. Thank you.